नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि chirag paswan और कहा जाए तो खगड़िया के सांसद राजेश वर्मा काफी चर्चे में रहे। हालांकि बिहार विधानसभा चुनाव नजदीक है, लेकिन अभी जो बड़ी खबर और बड़ी बात निकलकर सामने आ रही है, अब कहा जाए तो Chirag के भाई यानी कि राजेश वर्मा जिस तरह से चर्चे में बने रहे chirag paswan के साथ आए दिन वो नजर आते हैं, लेकिन ऐसी कोई बड़ी बात कर जाते हैं जब कहीं ना कहीं एलजेपी पार्टी की टूट खड़ी हो गई है और Chirag के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। आज आज तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। मेरे साथ मेरे सहयोगी विकास मौजूद है। विकास, क्या कहना चाहेंगे, मामला क्या है?
देखिए, chirag paswan और राजेश वर्मा की जब भी जिक्र होती है तो वो समय याद आता है जब chirag paswan ने राजेश वर्मा को अपना हम शक्ल करार दिया था चुनाव के टाइम पर और साफ तौर पे कहा था कि राजेश वर्मा मेरे भाई हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अब राजेश वर्मा पर इतना ज़्यादा भरोसा करने का ही नतीजा ये निकलकर सामने आ रहा है कि अब chirag paswan की जो पार्टी है वो दो खेमे में एक बार फिर से बंटने जा रही है।
जी।
आज राजेश वर्मा पर ही सबसे ज्यादा भरोसा करने का नतीजा निकलकर सामने आ रहा है कि अब पार्टी के कार्यकर्ता और पार्टी के जो नेता है वो पार्टी के आला नेताओं से नाराज हो गए हैं और इसका खुलासा और कोई नहीं बल्कि पार्टी के नेता ही करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी जी
और क्या कुछ कारण है जिसके वजह से ये तमाम विवाद जो है वो खड़ा हुआ। आप सुन रहे होंगे पिछले बीते दिनों से खबरें चल रही है कि chirag paswan के जो सांसद है वो chirag paswan का साथ छोड़ने वाले हैं, लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आया।
जी
तमाम सांसद एक साथ chirag paswan के साथ खड़े नजर आए और कहते हुए नजर आए कि हम मर जाएंगे लेकिन पार्टी नहीं छोड़ेंगे।
बिल्कुल
लेकिन अब वही सांसद के वजह से पांच सांसद तो एकजुट है, लेकिन नीचे के कार्यकर्ता जो हैं वो नाराज हो गए हैं। नीचे के कार्यकर्ता जो हैं अब सांसदों का साथ छोड़कर अलग हो रहे हैं और जिन सांसदों को कार्यकर्ताओं ने रात दिन एक करके सांसद बनाया अपने क्षेत्र में, वो कार्यकर्ता अब chirag paswan और उनकी पार्टी के खिलाफ बिगुल फूक दिए हैं, मोर्चा खोल दिए हैं और साफ तौर पे कह रहे हैं कि अब पार्टी को टूट जो है वो निश्चित है।
बिल्कुल विकास जी बिल्कुल
वैसे में क्या कारण है जिसके वजह से आज हम इस डिबेट को कर रहे हैं, तो हम आपको एक एक करके बताएंगे। लेकिन देखिए, इस वक्त chirag paswan के तमाम जो सांसद हैं वो एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन अब एक डिसीजन chirag paswan और राजेश वर्मा का जो निकलकर सामने आया, वो डिसीजन जो है इतना भारी पड़ा पार्टी पर कि भारी पड़ने की वजह से अब पार्टी टूट के कगार पर आ गई है और सीधा-सीधा टूट के चौराहे पर अगर हम कहें, मुख पर अगर हम कहें तो खड़ी हो गई है और बेहद जल्द पार्टी टूट भी सकती है अगर chirag paswan अब कमान नहीं संभालेंगे तो।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल
देखिए, chirag paswan यही कारण है कि आनंद फानंद में पटना पहुंचे हैं। आज chirag paswan का बड़ा कार्यक्रम भी है, उसके बाद chirag paswan हो सकेगा तो खगड़िया भी पहुंचेंगे, जहां से टूट का खतरा सबसे ज्यादा बढ़ा है। वैसे में क्या कुछ हुआ है जिसके वजह से पार्टी टूट का हम जिक्र कर रहे हैं, तो देखिए, राजेश वर्मा खगड़िया लोकसभा क्षेत्र को लेकर चिंतित थे। राजेश वर्मा खगड़िया लोकसभा को किस तरीके से विकास हो और किस तरीके से खगड़िया सबसे आगे हो क्षेत्र में, उसको लेकर उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया और पांचों विधानसभा क्षेत्र जो खगड़िया में है वहां पर एक-एक अधिकारी की नियुक्ति कर दी अपने पार्टी की ओर से, जिसके बाद ये पूरा विवाद खड़ा हो गया है और अब जो कार्यकर्ता हैं वो इन अधिकारियों को मानने से मना कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
जी हाँ, लगातार पांचों विधानसभा में अधिकारियों को खड़ा किया गया है। वो कौन-कौन से अधिकारी हैं जिन्हें राजेश वर्मा भरोसा करते हुए खगड़िया लोकसभा को खड़े किए हैं, तो हम आपको उनका नाम भी बताएंगे और उनका तस्वीर भी दिखाएंगे।
जी।
तो एक-एक करके हम आपको नाम बताते हैं।
जी विकास जी। जी आपको बता दें कि खगड़िया के सांसद राजेश वर्मा जिन चेहरों को, जिन प्रतिनिधि को इस बार उतारने के लिए अपनी मोहर खड़ी की है, कहीं ना कहीं पार्टी की टूट भी इसमें शामिल है, तो वो नाम आपको बताते हैं जो सबसे चर्चे में है और chirag paswan भी इस पर जल्द विचार करेंगे। आपको बता दें कि श्री पंकज कुमार जो खगड़िया जिला से हैं, श्री वैद्यनाथ झा जो समस्तीपुर से हैं, श्री गंगाधर कुमार जो कि खगड़िया जिले से हैं, श्री रितेश रंजन जो बख्तियारपुर से हैं और श्री संजय कुमार जो खगड़िया के हैं। यानी साफ तौर पे देखने को मिल रहा है कि जिस तरह से राजेश वर्मा अपना डिसीजन बना है वो कहीं ना कहीं खगड़िया का नाम और कहा जाए तो खगड़िया में सबसे ज्यादा प्रतिनिधि को उतारे हैं और यही कारण रहा कि कई कार्यकर्ता उनसे नाराज हो गए और इसका पूरा खमियाजा एलजेपीआर पार्टी को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि जिस वक्त एलजेपीआर पार्टी है chirag paswan पे बहुत भरोसा जताती है, भले ही पांच सांसदों के बीच भाई बहन का प्रेम क्यों ना हो, लेकिन जो पार्टी के कार्यकर्ताएं हैं उनमें आक्रोश देखने को इस वक्त मिल रहा है। लेकिन chirag paswan खगड़िया जाएंगे, वहां मुलाकात करेंगे, क्या बड़े फैसले लेंगे, ये बात हो जाएगी। तब तक विकास बताइए हमारी जनता को और क्या मामला है।
देखिए, ये पांच ऐसे नाम हैं जिसके वजह से इस वक्त chirag paswan के नाक में दम कर रखे हैं उन्हीं के कार्यकर्ता। ये पांच ऐसे चेहरे हैं जिनके वजह से पार्टी टूट के कगार पर पहुंच गई है और पांच ये ऐसे चेहरे हैं जिनके वजह से इस वक्त कार्यकर्ताओं में आक्रोश नजर आ रहा है और साफ तौर पे कह रहे हैं कि chirag paswan और राजेश वर्मा का जो ये डिसीजन निकलकर सामने आया है, हम इसे नहीं मानेंगे, किसी भी कीमत पर नहीं मानेंगे।
जी।
और अगर ऐसा होता है तो पार्टी से इस्तीफे की जो सिलसिला है उसकी एक शुरुआत होगी और लंबी झड़ी एक बार अगर हम बात करें तो फिर से पार्टी में इस्तीफे का दौर का शुरुआत होगा और आपको देखने को मिल सकता है।
बिल्कुल।
आपने देखा होगा कि chirag paswan ने जैसे ही चार टिकट बांटे और एक पर खुद चुनाव लड़े, उस समय भी किस तरीके से पार्टी में बड़ी टूट देखने को मिली थी। chirag paswan के बड़े नेताओं का इस्तीफे का सिलसिला जो है उसकी शुरुआत हो गई थी और लगातार इस्तीफों का दौर चला था। वैसे में एक बार फिर से chirag paswan का और राजेश वर्मा का ये जो डिसीजन निकलकर सामने आया है, ये डिसीजन भारी पड़ता हुआ पार्टी पर नजर आ रहा है।
जी।
और अगर वक्त रहते इस डिसीजन को नहीं बदला गया, इन चेहरों को नहीं बदला गया, तो एक बार फिर से chirag paswan की पार्टी में इस्तीफे का सिलसिला का शुरुआत होगा और करीबन झड़ी लगेगी इस्तीफों का, जिससे chirag paswan के लिए भी खतरे की घंटी है।
जी।
क्योंकि ये ऐसा वक्त चल रहा है जब चंद महीने में बिहार का विधानसभा चुनाव होना है, आचार संहिता लगेगा, उसके बाद तमाम पार्टी जो है वो चुनाव की तैयारी में लगे हैं, तो वहीं पे chirag paswan की पार्टी में इस्तीफे का दौर का शुरुआत हो रही है।
जी।
वैसे में chirag paswan क्या कुछ करेंगे, क्या राजेश वर्मा अपना डिसीजन बदलेंगे या नहीं, ये अहम सवाल उठता है।
जी विकास जी, बात तो आपने सही कहा, बिल्कुल जिस तरह से कहा जाए तो राजेश वर्मा सक्रिय रहते हैं। हालांकि chirag paswan के हमशक्ल माने जाते हैं और chirag paswan राजेश वर्मा आए दिन साथ जब नजर आते हैं तो पार्टी की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जनता की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के नारे भी साथ लगाते हैं। लेकिन जब कहा जाए तो एक भाई के डिसीजन कहीं ना कहीं पूरी पार्टी को तोड़ सकती है, तो कहीं ना कहीं chirag paswan भी इस पे नकेल कसेंगे। कहा जाए तो खगड़िया के सांसद यानी कि राजेश वर्मा को कुछ अच्छी रुझान देंगे या कुछ सुझाव देंगे, तो ये देखने वाली बात हो जाएगी कि अगला chirag paswan का कदम क्या होगा। क्या वो नए लोगों को शामिल करेंगे या फिर यही पांच चेहरों की वजह से पार्टी में टूट आगे बढ़ जाएगी। तब तक के लिए बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।